द सिटी ब्यूटीफुल Chandigarh में चोरी की वारदातें बढ़ती जा रही हैं। आए दिन कभी घर के बाहर खड़े वाहन चोरी हो रहे हैं तो कभी घरों के ताले तोड़कर चोर घरों को अपना निशाना बना रहे हैं। चोरी की वारदातें यहीं खत्म नहीं हुई, अब शहर में दुकानों के शटर तोड़कर चोर चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं, जिनमें से कुछ आरोपियों को पुलिस ने सलाखों के पीछे डाल दिया है और मामलों को सुलझा दिया है। वहीं एक ऐसा ही अनोखा मामला चंडीगढ़ सेक्टर 8 शराब के ठेके में देखने को मिला, जहां पर 6 शातिर महिलाएं शराब के ठेके के बाहर पहुंचती हैं और न जाने कैसे अनूठी रणनीति के दौरान 6 महिलाओं में से एक महिला दुकान के शटर के नीचे से घुस जाती है और बाहर खड़ी महिलाएं पहरा दे रही होती हैं। महिला अंदर से गुल्लक में रखे हुए लगभग 1.5 लाख रुपए लेकर शराब के ठेके से गायब हो जाती है। इस बात का खुलासा तब हुआ जब शराब ठेकेदार दुकान पर पहुंचता है और गुल्लक से पैसे गायब मिले, जिसके बाद CCTV कैमरों की फुटेज को खंगाला गया तो फुटेज में सामने आया कि कैसे 6 शातिर महिलाओं ने इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। उसके बाद शराब ठेकेदार ने इसकी शिकायत थाना पुलिस को दी और थाना पुलिस मामले में जांच कर रही है। हैरानी की बात तो यह है कि जिस तरह इस महिला गैंग ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया, इससे साफ जाहिर होता है कि ये गैंग न जाने कितने घरों, दुकानों को अपना निशाना बना चुकी है। बहरहाल अब देखना ये होगा कि अब पुलिस चोरी करने वाली इस महिला गैंग को कितनी जल्दी पकड़कर सलाखों के पीछे धकेलती है। Punjab Kesari टीवी के लिए चंडीगढ़ से कुलदीप कुमार की रिपोर्ट।